Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ आलू वड़ी झोल की रेसिपी। जी हाँ फ्रेंड, ये बिहार की बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी है जो कि बहुत ही फेमस है और बनाना बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान होता है। जब भी हम गांव जाते हैं या घर पर कुछ सिंपल खाने का मन हो पर वो स्वादिष्ट होना चाहिए, बहुत टेस्टी और हेल्दी होना चाहिए, तो हमें बनाना है इस आलू वड़ी झोल को, जो कि खाने में तो बहुत टेस्टी है, बनाना बहुत सिंपल और लुक सामने से देखिए। अगर आप इस सब्ज़ी को बना लेंगे तो आपको बिल्कुल दाल की ज़रूरत नहीं है। गर्मा गर्म चावल और एक चम्मच घी और ये आलू बड़ी की झोल की सब्ज़ी काफ़ी है हमारे खाने को बहुत ही टेस्टी बनाने के लिए। तो इसे बनाने के लिए देखिए सबसे पहले हमें लेना है बहुत ही गर्म पानी, एक कटोरी में ले लिया है मैंने, और साथ ही लेंगे वड़ी। तो मैंने यहाँ लगभग हाफ कप के जितना वड़ी को लिया है। ये उड़द दाल की वड़ी है और इसे हम इसी तरह गर्म पानी में सोक करने के लिए छोड़ देंगे तकरीबन दस मिनट के लिए। और इधर देखिए कढ़ाई में हमें लेना है तीन बड़े चम्मच तेल। ऑयल गर्म होने पे ऐड कर देंगे एक तेज पत्ते को, हाफ टी स्पून राई, हाफ टी स्पून खड़ा जीरा और साथ ही एक प्याज जिसे चॉप कर लिया है और स्वाद के अनुसार हरी मिर्च आप चॉप करके डालें और एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है। लहसुन का कच्चापन भी चला गया है। तो ऐड करते हैं यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक एक टीस्पून धनिया और जीरे का पाउडर है, हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर। और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर और एक मिनट के लिए इसी तरह पकने देंगे। और एक मिनट के बाद यहाँ पे देखिए मैंने तीन आलू को बॉईल कर लिया और हाथों से अच्छी तरह मैश कर लिया है। और अब यहीं पर हम ऐड करेंगे अपने वड़ियों को जो अच्छी तरह से सोक हो चुकी है दस मिनट के लिए। और देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ये सॉफ्ट हो चुकी हैं। बस इतना ही करना है फ्रेंड। और सारी वड़ियों को इसी तरह छानते हुए निकाल लेंगे। तो ऐसा क्या हुआ, वड़ी भी सॉफ्ट हो गई और हमारे वड़ियाँ धुल भी गई। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाते हुए हमें इन्हें भुनना है पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। और पाँच मिनट के बाद जब ये अच्छी तरह से भुन जाए फ्रेंड, तो इसमें ऐड कर देंगे गर्म पानी तकरीबन दो कप के जितना। और साथ ही ऐड करेंगे वन फोर टी स्पून हींग, हाफ टी स्पून गरम मसाला का पाउडर और हाफ टी स्पून आमचूर का पाउडर। और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे फ्रेंड। और इसे मिलाने के बाद फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और इसे कवर करके हमें बॉईल होने देना है, कुक होने देना है पाँच से सात मिनट के लिए, ताकि सारे मसाले का फ्लेवर, वड़ी का फ्लेवर अच्छी तरह से आ जाए। तो देखिए सात आठ मिनट के बाद हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है। तो ऐड करेंगे फ्रेश धनिया को फाइनली और फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे कवर करके स्टैंडिंग टाइम पर छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए, जिससे ग्रेवी की कंसिस्टेंसी भी काफ़ी थिक हो जाएगी और सब्ज़ी के सारे मसाले आपस में बहुत ही अच्छी तरह से फ्लेवर देंगे। तो दस से पंद्रह मिनट के बाद देखिए हमारी सब्ज़ी का लुक कितना परफेक्ट आया है, देखने में कितनी ज़्यादा डिलीशियस और टेम्पटिंग लग रही है। यकीन मानिए फ्रेंड, ये सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी, जितनी आसान बनाने में है खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है। बिल्कुल गांव का याद आ जाएगा आपको। और आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाकर खाना बिल्कुल पसंद करेंगे। सिर्फ एक चम्मच घी ऐड कीजिए गर्मा गर्म चावल में और इस सब्ज़ी को एंजॉय कीजिए। मैं कहती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।